हेलो दोस्तों, मैंने आज इतने सारे अमेज़ोन से पार्सल मंगवाए हुए थे और इतने दिनों से मैं इंतज़ार कर रही थी कि मैं उन्हें कब खोलूँगी, पर आज फाइनली वो दिन आ गया जब मैं इन सबको एक साथ खोलने वाली हूँ और आप लोगों को भी दिखाने वाली हूँ कि मैंने क्या क्या मंगवाया। तो सबसे पहले मैं ये पार्सल खोल रही थी, पर मेरी सीज़र नीचे गिर जा रही थी, but that's okay and now I am opening it. और ये इसमें से निकला एक, आप गेस कीजिए ये क्या है। <laughs> वेल, मैं बता देती हूँ, ये था एक सोफ़ा थ्रो जो कि मैंने ग्रीन कलर में मंगवाया था, ओलिव ग्रीन कलर था इसका, और ये मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। मतलब इसकी Quality मुझे काफ़ी अच्छी लग रही थी, इसका फैब्रिक काफ़ी अच्छा था और ये मुझे 949 की कॉस्ट पर मिला था और इसमें काफ़ी सारे और भी कलर्स थे।
Oh my god.
चलो अब सेकंड पार्सल को ओपन करते हैं। तो मेरे सेकंड पार्सल में निकले थे ये कुछ कुशन कवर और ये एक पेयर था कुशन कवर का जो मैंने येलो कलर में मंगवाया था और ये मुझे काफ़ी कूल लग रहा था। तो मैंने जल्दी से अपने पिलो पे इसे चढ़ा कर भी देखा, इसके पीछे जिप भी थी और ये क्वालिटी वाइज भी काफ़ी अच्छा लग रहा था। और ये दो पिलो कवर मुझे 649 के पड़े और ये मेरे रूम में काफ़ी कूल लग रहे थे। मुझे ना घर को डेकोरेट कर करके रखने का बड़ा ही शौक है, इसलिए मैं ना ऐसी चीज़ें बहुत मंगवाती रहती हूँ। चलो अब खोलते हैं मेरा ये थर्ड पार्सल और इसके अंदर से निकला ये एक बहुत ही क्यूट सा शो पीस जिस पर लिखा था बी हैप्पी। मुझे बहुत प्यारा लगा, जो कि मुझे कुछ ढाई सौ रुपये का पड़ा, पर ये काफ़ी कूल लग रहा था एंड मुझे अच्छा लगा। I love it. आप लोग कमेंट करके बताइए कि आपको ये कैसा लगा। चलो अब हम ओपन करते हैं अपना अगला पार्सल और इसमें भी था एक कुशन कवर, पर ये जो लंबे वाले कुशन होते हैं ना, वैसे वाले कुशन का कवर था। तो चलो हम इसे ओपन करके देखते हैं कि इसकी क्वालिटी कैसी है। ओके, तो क्वालिटी अच्छी थी, ये सारा का सारा हैंडमेड था बट क्वाइट कॉस्टली लगा मुझे। ये मुझे 750 का पड़ा एक पिलो कवर, तो मैं शायद ये रिटर्न करने वाली थी। चलो अब ओपन करते हैं अगला पार्सल जो कि बहुत बड़ा था। मैंने सोचा मैं इसे हाथ से खोल लूँगी, पर बहुत ज़्यादा कोशिशें करने के बाद भी ये नहीं खुला, तो मैंने सोचा कि अपने हाथ का नहीं सीज़र का इस्तेमाल कर लिया जाए, इसलिए फिर मैंने सीज़र से ही इसे ओपन किया और इसमें निकला था ये एक और बहुत ही बढ़िया सी चीज़, because ये था एक ब्लैंकेट, एक कोजी ब्लैंकेट। और एक बार इसका कलर देखो गाइस, कितना प्यारा है। मुझे कई बार तो लगता है ना कि मेरी चॉइस कितनी मज़ेदार है यार, जस्ट लुक एट it, कितना सॉफ्टली, मतलब ये अपने आप ही खुले जा रहा है, मुझे तो इसे ओपन करने की भी जरूरत नहीं पड़ रही।
Wow.
I loved it. इसका कलर इतना अच्छा था और इसमें बहुत सारे कलर ऑप्शंस भी थे और ये मुझे कुछ साढ़े बारह सौ रुपये का पड़ा था। एंड सच में मुझे बहुत अच्छा लगा जब ऐसे सोफे पे बैठ के नेटफ्लिक्स वगैरह या कोई भी टीवी शो देख रहे हो ना, तो ऐसे कोजी फीलिंग बहुत अच्छी लगती है और इतनी सॉफ्ट हो तो मज़ा ही आ जाता है। इसके बाद इसी पार्सल में मेरा एक और भी छोटा सा पार्सल था, चलो इसे ओपन करते हैं। तो ये थे कुछ tea, sugar and coffee jars, you can see.
और ये काफ़ी क्यूट लग रहे थे और अंदर से ये स्टील की क्वालिटी के थे। तो मैंने इसके अंदर जल्दी से सामान डालकर देखा कि इसके अंदर कितनी क्वांटिटी आ रही है और इसमें एक अच्छी क्वांटिटी आ रही थी। और ये तीनों जार्स मुझे कुछ हज़ार रुपए के पड़े जो कि वर्थ it लगे मुझे। उसके बाद खोलते हैं, चलो मेरा अगला पार्सल। तो इस पार्सल में निकला है ऑर्गेनाइज़र स्टैंड। यस, क्योंकि मुझे किचन में कुछ सामान रखने में दिक्कत होती थी तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक ऑर्गेनाइज़र स्टैंड मंगवाया जाए जिसके ऊपर सामान को इजीली रखा जा सकता था। और ये मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था यार, काफ़ी मतलब बढ़िया लग रहा था ये। इसके प्राइस वाइज भी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था। और इसके अंदर एक और छोटा सा पार्सल था एंड I was like ये क्या है, पर उसमें था मिरर जो कि इसी स्टैंड के ऊपर रखा जाने वाला था। और ये मुझे कुछ सिक्स ट्वेंटी फाइव का पड़ा and I liked it man. इसके ऊपर मेरे जार्स भी बहुत अच्छे से आ गए और भी छोटे मोटी चीज़ें मैं इसके ऊपर रख सकती थी, सो I loved it. चलो अब खोलते हैं मेरा लास्ट पार्सल और ये बहुत बड़ा था। ओ ये तो मेरा बहुत ही मतलब काफ़ी टाइम से मैंने अपने कार्ट में ऐड की हुई थी क्योंकि मुझे चाहिए था। इसके कलर्स देखो गाइस, कितना प्यारा blue colour, Barbie pink colour और उसके बाद ये ऑरेंज कलर, इतने प्यारे कलर्स थे इसके, the green one and the red one. Oh my god, इसके सारे कलर्स इतने कूल थे ना यार। और ये किसी भी वाइट वॉल पे लगाने पर इतना एस्थेटिक लगने वाला था। ये मुझे कुछ तेरह सौ रुपये का पड़ा था और इसके अंदर कोई भी छोटे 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 शो पीस रख के इसको बहुत ही अच्छी लुक दी जा सकती थी। बस इसके लिए एक कील लगाना है दीवार पे और इसको ईजीली वहाँ पर लगा देना है। तो
दैट्स it guys, अगर आपको मेरी प्रोडक्ट रिव्यू वाली वीडियो अच्छी लग रही है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कर जाना। Bye bye, take care.